हेलो फ्रेंड्स आप देख रहों सुनिल टुटोरियाल और मैं हूं सुनिल आज के इस टुटोरियाल में मैं आपको फ्लोटिंग ओपनर क्रेट करके बताऊँगा वह भी फिल्मोडा के अंदर फिल्मोडा के अंदर ऐसा कोई भी ऑप्शिन नहीं जिसके अंदर आप किस भी क्रियाट कर सकते हो, floating opener जैसा आपको उस्क्रिन पर दिख रहा होगा, same to same हम create करेंगे, तो चलिए, शुक्रत आज का वीडियो, floating opener को create करने के लिए, सबसे पहले में floating opener का background की रेक्टर ना होगा, तो उसके लिए आप किसी भी online video editor का use कर सकते हो, या आप mobile pixel lab को use कर सकते हो, जिससे आपको इस परकार का, एक simple background यूज कर सकते हो, जो के gradient background है, अगर आप किसी photo editor का उप्योग नहीं करना चाहते है, तो आप filmora के sample color में जाएए, और यहां से आपको बहुत सारे colorful background और gradient background देखने को मिल जाएगा, आप यहां से किसी को भी choose कर सकते हो, जिससे मैं अपने gradient background को use कर रहा हूँ, उसका आपको sample color में जाना है, और यहां से इस white background को यहां पर डाल देना है, उसका दोनों को select कीजिए, और इसका size को थरह सा increase कर दीजिए, लगवग 16 seconds के according, उसके बाद यहां पर आपको इस white background पर right click करना है, और यहां से crop and zoom पर click कीजिए, और आपको इसे custom पर click करना है, यहां से, और कुछ इस परकार से आपको एक rectangle crop करना होगा, तो आप इस तरीके से एक rectangle crop कर सकती हो, आप मैंसे कुछ लोग बोलोगे कि इस तरह से rectangle crop करने से च्छा, मैं tiles में जाकर custom में जाकर एक rectangle shift draw कर लूँ, बट वो हमारे इसमें काम नहीं आगा, हमें एक rectangle background चाहिए, उसके बाद आपको उस वीडियो को यूज करना है, जिस वीडियो पर आप काम कर रहे हो, जैसे मैं ऐसे वीडियो को बना रहे हूं तो मैं वीडियो को इसमें एड नहीं क्रेंसहता, बट मैं अपने intro को एक्जांपल के लिए add कर रहे हूँ, जैसे कि मेरा souri tutorial का intro है तो मैं से additions, दाल देता हूं, कि उसकर आप एक और एड कर दीजिए क्योंकि मेरा इंट्रो जो है बहुत छोटा है कि उसकर आपको कुछ स्थिर के सर्जेस्ट कर लेना है अब देखिए पूरे में मेरा इंट्रो चल रहा होगा याफ का आए जैसे आपको फिडियो चल रहा होता है आप बीच में टापिक सो करने के यहां कई पर वीडियो कर पावगे बीच में उसके लिए लिए आप यहां कई पर भीस स्टार्टिंग की बाद आके शेड87 करना गर आप को इस वीडियो को लेयर को मुईTo करता है। रख्षक है रण테या के निपस्कुत में आफ जाकर कस्त्रमाइशस पर ट्लिक करना है और हैं जाता है क्या नहीं सद्द्र सकुझे में ट्थटा गर चेंज बाएड गरने होगा। और इसके position को भी आपको change करना होगा तो आपको इसके x position में थुरसा changes करना होगा इसे left की और इस तरह क्यासा adjust कर लेजिए अब देखे मैं यहाँ पर आपको प्रेकर करके दिखाता हूं यह देखिए यह आपको कुछ इस प्रगार से देखने को मिलेगा कि उसका थुरा सा आगे जाई यह लगवक यहां पर उसका यहां पर इस वीडियो को सेलेट कीजिए और यहां से एड की फ्रेम पर क्लिक कर दीजिए और यहां पर आपको सेम साइज रखना है जिससे कुछ चेंजेस नहों बट आप म सेम होगा क्योंकि मैं यहां पर दो वीडियो को यूज कर रहा हूं तो यहां पर स्प्लिट हो रहा है तो यहां पर देखिए यहां पर हमारा 109 प्रसेंट है माइनस में और यहां पर 51 है इसके लिसका तो आपको यहां पर आना है और इसे 100 यहां पर माइनस 109 कर देना है और लग-अलग हो रहा है, वहाँ पर आपको कुछ इस सरी करके छेक करना है, कि सच में इसका पोजिशन चेंज या स्केल चेंज तो नहीं हो रहा है, अगर आपको कुछ भी ऑच अंतर, या डिफेंट डेखनों को नहीं मिल रहा है, तो उसके बार आपको काम perfect हो चुका है, अगर यहां पर एरो नहीं आएगा उसका थुरस आगे जाएगा पर इस वीडियो को सेलेक्ट कीजिए और यहां से कि रिसेट बटन पर आपको क्लिक कर देना है जिससे जो भी सेटिंग आपने अप्लाई किया होगा वो रिसेट हो जाएगा कि कुछ इस प्रकार यह आपको देखने को मिलेगा यहां से क्स्ट्रम पर क्लिक कीजिए और यहां पर मैं कीफ्रेम एड्ड कर देता हूं यहां पर लगबग कि वसा आगई हो यहां पर यहां पर की फिर्वेम एड़ कर दिजिए उसका तुरा सब पीछे आईए देखें यहां पर आपको पीछे का बैक्ड़ून दिख रहा है कुछ इसी समय पर आपको आना है और उसके बाद इसके पोजिशन को कि Y-position को मायनस में कर देना है कि अप यह ज़रूरी नहीं कि आप मायनस में करो Y या डारेक्ट वाय ऊपर कर दो यह आप X के साथ ब्रसक्राइब ज्यसर में यहां पर 00 डाल देता हूं अगर मैं यहां से X के साथ मैं यह नहींद आतबर मुझे दीखेगा मैं यहां पर आपको डेमो के लिए इसके बाइड कर सकते हो उसके बाद आप देखिए को कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा और साथ में आपका यहां पर टॉपिक टेक्स्ट में भी लिखा आए तो उसके लिए आप आप आईए जहां पर आपकर white background का animation खतम रहा है उसके बाद okay पर click किजिए यहां से और tiles में जाएए यहां से default tile को wydrag करके यहां पर डाल देना है और उसके बाद हैंसे आपको default title पर right click करना । advance edit पर click करना है और यहां से आप यहां पर अपना text add कर सकती हो, तो मैं यहां पर डाला देता हूं उसकर आपको इसके color को black कर देना है, तो इसके लिए आपको यहां से इसके text के color को change करना है, यह जरूरी नहीं कि white पर आप black ही use करो, जैसे मैं यहां पर blue यूज़ कर रहा हूं, तो आप blue भी use कर सकते हो, red भी use कर सकते हो, color आप पर totally depend करता है, यह जो बाहर देख रहे हो आप white color का, यह भी आप अपने recording adjust कर सकते हो, इसका color इसका size या height या width, यह सभी आप अपने recording changes कर सकते हो, उसके आपको इस text में भी animation add करना है, तो आपको इसके text animation में, कोईसा भी animation add कर सकते हो, बट मुझे पूरे film बोरा में, just typewriter ऐसा animation है, जो मुझे बहुत अच्छा लगा, तो आ आपको okay पर click कर देना है, और हमार account complete हो चुका है, अब देखिए मैं इसे player का आपको दिखा देता हूं, इंट्रो को मैंने just example के लिए लिया है, आप इसके जगा अपना video यूज कर सकते हो, जैसे यहाँ पर static time खतम हो रहा है, तो इसके भी fix करना होगा, उसके लिए आपको इस पर select करके right click करके advance edit पर click करना है, और यहाँ पर इसके end part को तुरह सा है, कुछ इस तरी कैसे कर देना है, जिससे यह videos होते भी दिखे, उसका okay पर click कीजिए, और आपको इस text को जहां तक यह keyframe आ रहा है, वहां तक कर देना है, जिससे यह और भी अच्छा दिखे, उसके बाद अगर आप यहाँ पर कोई icon या किसी पर करका emoji यूज़ करना चाहते हो, तो वह मैं आपको बताते हूँ, वह आप किस तर से use करोगे, उसके लिए आपको इस पर right click करना है, advance edit पर click कीजिए, उसके बाद यहाँ पर click कीजिए और यहाँ पर देखिए, इमोजीज का option आपके सामने enable हो जाएगा, तो आप यहाँ से emojis को भी add कर सकती हो, मैं यहाँ पर interdit करता हूँ, और यहाँ से कुछ emojis को मैं यहाँ पर add कर देता हूँ, जैसे कि heart shape को, जिसमें यहाँ पर simply heart को use कर लेता हूँ, उसका यहाँ से close पर click कर दीजिए, यहाँ पर हमारा heart आच चुका है, वह भी blue color में, यह आपके text पर depend करता है, तो आपको इस इससाफ से text select करना होगा, उसके बाद आपको okay पर click करना है, और यह देखिए, यहाँ पर हमारा images भी add हो चुका है, और यह भी animation में ही आएगा, और animation में ही जाएगा, यहाँ पर देख लीजिए, और उस effect का नाम है mild, आपको इससे यहाँ पर drag and drop करना होगा, जहां से आपकी frame स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पर आया, उसके यहाँ पर देखिए, यह इस तरीके से आपको shake होते वे दिखेगा, तो आपको वहांस तक इसको stretch करना होगा, जहां त और इसी परकार से आप अपना opener create भी कर सकते हो, तो इसी तरीके से आप अपना custom opener create कर सकते हो, चाहे तो आप इसी परकार को create कर सकते हो, या आप इससे बैतरीन opener भी create कर सकते हो, फिल्मोडा के अंदर, अगर इस वीडियो में आपने कुछ नहीं सिखा, तो वीडियो को like कीज कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमें कमेंट करकर जुरू पता हिए कि ये वीडियो आप कैसे लगा और आप मुझे इंस्टार्राम पे फॉलो कर सकते हो आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप महासे में फॉलो कर सकते हो तब तक के लिए जय हिंद जय शुजाम